मैं इंस्पेक्टर वाग ले इस केस की चानविन मैं कर रहा हूँ अदालत से इस केस के बारे में कुछ कहने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है थैंक यू सर यूर अनर इंसाफ के इस मंदिर में आपको न्याय करते हुए कई साल हुए होंगे और इन सालों में आपके सामने रेप और मर्डर्स के अंगिनत केसेस भी आये होंगे क्या उन अंगिनत केसों में आपके सामने कोई ऐसा केस आया है जहां कटल और बलादकार करने वाले ने जिसके उपर बलादकार किया है उसे खुद अस्पताल पहुँचाया हूँ आईये तो अभी तक सुना नहीं करें और अद्विश्टर वागले मुझसे सवाल करने की बजाए आप इस केस में रोशी जाली वही कोशिश कर रहा हूं सर अदालत सरकारी वकिल की जिन दलीलों को मद्दे नज़र रखते हुए इन लड़कों की जमानत नामंदूर कर रही है मैं उनी दलीलों के बारे में कुछ कहने के इजाज़त चाहूंगा इजाज़त है सरकारी वकिल का कहना ये है कि अनिता चोधरी की लाश के पास संजे चौहन का पर्स मिला हो सकता है बेहोश रादा टंडल को उठाते वक्त वो पर्स महां गिर गया हो अब इनका कहना ये है कि रादा टंडली इन लड़कों के खिलाब बयान दिया है ये भी तो हो सकता है कि वो बयान उसे किसी के दवाव में आ कर दिया हो जिस डॉक्टर ने बलातकार की रिपोर्ट बनाई हो भी खरीदा गया हो आपकी इन दलीलों से अदालत अपना फैसला नहीं बदल सकती ये फैसला आप जबर दस्थीन पर लाद रहे हो इंस्पेक्टर वाग ले अगर मैं चाहूं तो अदालत की तोहीन के जुर्म में मैं तुम्हें अभी टर्मिनेट कर सकता हूँ कोई परवा नहीं है मुझे इस बात की मेरा तो विश्वास उठ गया इस कानून से कौन सा कानून कैसा कानून यह कानून तो अच्छन मुझ्रिमों की रखेल बन बैठा है इसलिए लोग अदालत का दर्वादा खटगटाने के बजाए बुंदों की चौकर चुमते हैं टेक इम आउट अज़कोर्ट